नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम रवा से ऐसा नाश्ता बनाएँगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है और बनाना भी बहुत ही आसान है। इसको आप कभी भी सुबह के नाश्ते में या शाम के चाय के साथ कभी भी इसको बना के आप सर्व कर सकते हैं, या अगर कोई मेहमान आ जाए तो भी आप इसको बहुत अच्छे से बना के इसको सर्व कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमने इसको किस तरह से बनाया है। तो ये देखिए हमने रवा ले लिया है और इसमें हम मिलाएंगे दही और उसके बाद हम इसमें पानी डाल के और इसका एक अच्छा सा घोल तैयार करेंगे। जिस तरह से हम इडली बनाते हैं सेम उसी तरह का घोल हम इसमें तैयार करेंगे। तो हमने दही डाल दिया और पानी डाल दिया। पानी हम एक साथ नहीं डालेंगे, पानी को हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ही करके डालेंगे। अगर एक साथ डाल दिए तो हो सकता है कि गीला हो सकता है ये, तो पानी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे ताकि सारे दही और पानी और सूजी हमारा एक साथ मिक्स हो जाए अच्छे से चारों तरफ। तो इसको हम मिक्स करके और उसके बाद हम इसको ढक के पाँच मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट बाद देखिए ये सारा पानी सोख लिया है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी और यूज करेंगे और उसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसमें मिलाएंगे थोड़ा सा मीठा सोडा और थोड़ा सा हम इसमें नमक भी डालेंगे। तो पानी हम देखिए थोड़ा-थोड़ा करके डाल रहे हैं और इसका बैटर बिल्कुल इडली का बैटर की तरह ही बनाना है। तो अभी ये सूखा था, इसमें हमने थोड़ा सा पानी और डाल दिया है। तो अब ये हमारा लगभग पानी कंप्लीट हो चुका है। और ये देखिए हमने थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दिया। अगर मीठा सोडा नहीं है तो आप इनो पाउडर भी डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हमने इसमें नमक भी ऐड किया है, लेकिन कैमरा मेरा उस समय बंद था तो मैं बता नहीं सकी, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा नमक भी ऐड किया है। अब हम इसको किनारे कर देंगे और इडली का हम ये स्टैंड ले लेंगे। तो मैं माइक्रोवेव में आज इसको बनाऊंगी। और कटोरी को हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया था और उसमें हमने बैटर डाल दिया है। अब हम ढक्कन लगा के इसको माइक्रोवेव में चार मिनट के लिए पावर लेवल पे हम इसको रखेंगे और चार मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है। इडली हमारा बहुत जल्दी बनता है। तो इडली हमारी बन चुकी है, उसको हमने निकाल लिया। अब वो ठंडा हो रहा है, तब तक हम उसमें भरने के लिए मसाले तैयार कर लेंगे। तो हमने तेल रख दिया है, गर्म हो रहा है और उसमें हमने डाल दिया जीरा और हरी मिर्च और उसके बाद हमने इसमें प्याज डाल दिया है। इसको हम सब डाल के अच्छे से भून लेंगे।
और उसके बाद हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा तब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको हमको ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा भूनना है। तो अब हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। इसको हमने खलबट्टे में थोड़ा सा कूट लिया है, उसको हम डाल देंगे और थोड़ा सा इसका कच्चापन निकलने तक इसको हम भून लेंगे। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे टमाटर। और टमाटर डालने के बाद हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे और थोड़ा सा भूनने के बाद टमाटर को फिर हम इसमें नमक और मसाले ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा हम भून दिए हैं देखिए, और इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। मतलब अपने स्वाद के अनुसार आप नमक ऐड करें। तो नमक हम इसलिए ऐड करेंगे कि ताकि हमारा ये टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए और ये अच्छे से मिक्स हो जाए मसालों में। और उसके बाद हम इसमें अच्छे से इसको हम पका लेंगे और फिर हम इसमें आलू इस्तेमाल करेंगे। तो ये हमने डाल दिया नमक देखिए, और थोड़ा सा हम भून लेंगे और टमाटर जब हमारा मैश हो जाएगा तो हम इसको स्पून से इस तरह से थोड़ा थोड़ा इसको हम मैश कर देंगे। और उसके बाद इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। आलू में हम, में हमने इसमें धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्दी, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा इसमें हम सब्जी मसाला यूज करेंगे। तो सारे मसाले डाल के हम थोड़ा सा भून लेंगे और उसके बाद इसमें हम आलू मैश कर देंगे। आलू को हमने बॉयल करके और कद्दूकस करके रख लिया है और इसको भी हम इसमें मिक्स करके और सारे मसाले आपस में हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और उसके बाद हम इसको उसके अंदर भर के तैयार करेंगे। तो ये भरावन हम तैयार कर रहे हैं इसको स्टफिंग, और अच्छे से इसको मिक्स कर देना है ताकि सारे मसाले इसमें मिल जाएं आपस में। और उसके बाद थोड़ा सा हम हरी धनिया डाल के इसको उतार देंगे। तो ये देखिए हमारा लगभग मिक्स हो चुका है सारा मसाला, और मसाले हमने पहले ही भून लिया था। तो ये हमने थोड़ा सा हरी धनिया डाल दिया और उसके बाद हम इसको मिक्स करके और गैस से हम इसको उतार लेंगे। मसाले हमारे अच्छी तरह से भुन चुके हैं तो इसको हम गैस से उतार लेंगे और उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे। तो ये देखिए जो हमने रवा का ये इडली बनाया था कटोरी में, ये हमारा ठंडा हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे और एक प्लेट में हम रख देंगे। तो हमने चार पीस बनाया था, आप जितना मर्जी हो, जितनी ज़रूरत हो आप बना सकते हैं। तो ये इसको हमने सारा निकाल लिया है और अब हम इसको बीच से कट करके और इसमें हम मसाले भरेंगे। तो पहले हम सारे इडली को हम बीच से कट करके, दो फाँक करके इसको हम रख लेंगे इस तरह से बचा के। एक बात का ध्यान रखें कि जब ये ठंडा हो जाए तभी आप इसको बनाएँ, वरना ये टूट जाएगा। तो जब ये हमारा इडली ठंडी हो चुकी है हल्की हल्की बस गर्म है, तब हमने इसको कट लगाया है इसमें। और सारे को हम इसी तरह से कट लगा के रख लेंगे, उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो देखिए चारों पीस को हमने कट कर लिया है। और अब हम ऊपर का हिस्सा हटा के बीच वाले हिस्से में हम इसमें मसाले भरेंगे। और मसालों को आप अच्छी तरह से भरिए। मसालों की क्वांटिटी इसमें ज़्यादा होगी तो स्वाद भी इसमें ज़्यादा आएगा। और अच्छी तरह से देखिए हम इस तरह से चारों को पूरी तरह से ढक देंगे ऊपर से मसालों को। और मसाले आप इसमें जो चाहें बना सकते हैं, आप पनीर के भी बना सकते हैं या आप अपने मनपसंद किसी भी तरह से मसाले इसमें बना के भर सकते हैं, जो आपको टेस्टी लगे उस तरह से आप मसाले बना लें। तो ये देखिए हमने इसमें चारों में हम इस तरह से भर देंगे मसालों को और उसके बाद हम इसमें ऊपर से इसको ढक के और फिर हम इसको हल्का सा सेलो फ्राई करेंगे। तो इस तरह से हमारा ये चारों देखिए तैयार हो चुका है और बहुत ही अच्छा ये सैंडविच लग रहा है, ये देखिए, और बहुत ही हेल्दी भी है। तो अब चलिए हमने गैस पर रख दिया है पैन और उसमें हम डालेंगे थोड़ा सा तेल और जैसे ही तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा फिर हम उसमें ये इडली सारी डाल के और अच्छे से हम इसको गोल्डन होने तक सेक लेंगे। आप अगर हेल्दी और भी हेल्दी रखना चाहते हैं तो आप सेलो फ्राई ना करें, ऐसे भी खा सकते हैं। लेकिन सेलो फ्राई करने से थोड़ा सा ये क्रिस्पी हो जाता है तो और भी इसका स्वाद निखर के आता है। तो इसी तरह से हम दोनों तरफ़ से इसको थोड़ा सा गोल्डन होने तक सेक लेंगे। पहले एक साइड सेक लेंगे, जब इसमें हल्का हल्का गोल्डन हो जाएगा तब हम दूसरी साइड से उलट के और इसको सेक देंगे। और यकीन मानिए अगर आपके मसाले अच्छे बने हैं तो ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी तैयार होगा बनके। तो ये देखिए हमने इसको पलट दिया है और दूसरी तरफ़ भी हम इसी तरह से इसको थोड़ा सा सेक लेंगे और उसके बाद हम इसको गैस से उतार लेंगे और प्लेट में हम सर्व करेंगे। तो अब हमारा ये दोनों तरफ़ से अच्छे से सेक गया है और मैं थोड़ा सा इसको घुमा के और सेक लूँगी और उसके बाद हम इसको गैस से उतार लूँगी। तो ये हमारा हो गया है परफेक्ट तैयार, मैंने इसको गैस से उतार लिया है और यहाँ प्लेट में हमने रखा है टोमेटो सॉस। आप चाहें तो अपने मनपसंद किसी भी चटनी के साथ इसको सर्व कर सकते हैं और ये खाने में बहुत ही लजीज होता है और देखने में भी देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है देख के।
तो उम्मीद है आपको ये हमारा नाश्ता पसंद आया होगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करके तो ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।